जय श्री कृष्णा दोस्तों, जायका ज़िंदगी का में आप सभी का स्वागत है। जायका ज़िंदगी का में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही Cheesy Buttery Garlic naan की रेसिपी। आज हम ये नान बिना तंदूर के, बिना अवन और बिना यीस्ट के गैस पर ही तवे पर बनाएंगे और देखिए ये कितनी चीज़ी बनेगी। इसके लिए मैंने ढाई कप मैदा ले लिया है। अगर आप इसे हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच चीनी, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा ही चम्मच बेकिंग सोडा। इन सभी चीज़ों को मैदे के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड कटोरी दही। साथ ही इसमें वन टेबल स्पून गरम किया हुआ तेल ऐड करेंगे। दही का बेकिंग पाउडर और सोडे के साथ रिएक्शन होने से नान बहुत फ्लफ़ी बनेगी। अभी हम बिना पानी मिलाए हुए ही इन सभी चीज़ों को हाथ से मसलते हुए अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद धीरे धीरे इसमें गुनगुना पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। चार से पाँच मिनट हम मैदे को अच्छी तरह से मसलेंगे ताकि इसका एक सॉफ्ट डो तैयार हो जाए। इसके बाद इस पर हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसे ढककर हम लगभग एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अगर आप ये नान विंटर्स में बना रहे हैं तो इसे रेस्ट करने के लिए कम से कम तीन चार घंटे के लिए छोड़ना होगा और समर्स में एक से दो घंटे के लिए ही छोड़ना काफ़ी होगा। मैदे में इस तरह से एयर बबल्स आ गए हैं, इसका मतलब ये अच्छे से फर्मेंट हो गया है। अब हम हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसे पंच करते हुए दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से दोबारा से मसल कर गूंद लेंगे। इस तरह हमारा एक चिकना डो तैयार हो गया है। नान बनाने के लिए डो परफेक्टली तैयार है। अब हम इसे छः इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे। अगर आपको थोड़े छोटे नान बनाने हैं तो आप इसे एट इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लीजिएगा। अब इन सभी पोर्शंस की हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। हमें क्रैक फ्री बॉल्स तैयार करनी है। बॉल्स तैयार करने के बाद हम इसे रेस्ट करने के लिए दस मिनट के लिए दोबारा से छोड़ देंगे। तब तक हम नान बनाने के लिए स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने आधी कटोरी मोज़रेला चीज़ ले ली है। इसे हम एक बड़े बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसमें हम ऐड करेंगे कटा हुआ धुला हुआ हरा धनिया और साथ ही इसमें ग्रेट किया हुआ गार्लिक ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। स्टफिंग का हमारा मिक्सचर तैयार है। बॉल्स को रेस्ट करते हुए अब दस मिनट हो गए हैं। अब हम एक बॉल लेंगे, इसे सूखे आटे में डस्ट करेंगे और इसे थोड़ा सा रोल करेंगे। हमें इसका साइज़ उतना ही रखना है जितना हम पूड़ी का साइज़ रखते हैं। इसमें स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग हमें बहुत अच्छे अमाउंट में डालनी है और इस तरह से चारों तरफ से फोल्ड करते हुए सील कर देंगे ताकि इसमें से बिल्कुल भी स्टफिंग बाहर ना निकले। हाथों से प्रेस करेंगे, थोड़ा सा सूखे आटे में डस्ट करेंगे। इसके बाद हल्के हाथों से रोलिंग पिन से प्रेशर देते हुए हम इसे बेल लेंगे। हमें इस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं देना, नहीं तो स्टफिंग बाहर निकल आएगी। इसकी एक साइड पर थोड़ा सा पानी अप्लाई करेंगे।
अब हम इस पर लगाएंगे थोड़ी सी कलौंजी, अनियन सीड्स और थोड़ा सा हरा धनिया। इसे हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। अब हम दोबारा से इसे बेल लेंगे। आप इसे चाहें तो गोल शेप में भी बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो नान को ओवल शेप में भी बना सकते हैं। बेलने के बाद हम इसे एक बार पलट देंगे और इसके दूसरी साइड पर हम अच्छी तरह से पानी अप्लाई कर देंगे। पानी हमें अच्छे अमाउंट में लगाना है ताकि ये तवे पर अच्छी तरह से चिपक जाए। इसे हम गरम तवे पर डालेंगे और हाथों से प्रेस करते हुए इसे थोड़ा-थोड़ा दबा देंगे ताकि नान अच्छी तरह से तवे पर चिपक जाए और जब हम इसे पलट कर सेकें तो यह ना गिरे। इसे हमें लोहे के तवे पर ही बनाना है, नॉन स्टिक पर नहीं बनाना। जब आप देखेंगे कि इस पर हल्के-हल्के बबल्स आ गए हैं तब हम तवे को उल्टा कर देंगे। अब हम इसे डायरेक्ट फ्लेम पर ही तवे को धीरे-धीरे घुमाते हुए नान को चारों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेंगे। आप जब इस तरह से नान बनाएंगे तो इसका टेक्सचर और यह देखने में बिल्कुल वैसी ही लगेगी जैसी हम रेस्टोरेंट में या होटल में तंदूर वाली नान खाते हैं। तवे को हम हल्का-हल्का घुमाते रहेंगे ताकि नान सभी तरफ से अच्छी तरह से सिक जाए। हम ये सारा प्रोसेस मीडियम हाई फ्लेम पर करेंगे। इसे नान के अंदर जो हमने स्टफिंग की है वो भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी और एक परफेक्ट चीज़ी नान तैयार हो जाएगी। नान अब सभी तरफ से अच्छी तरह से सिक गई है। एक स्पैचुला की हेल्प से हम इसे तवे से छुड़ा लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये दूसरी साइड से भी कितनी अच्छी तरह से सिक गई है। अगर आपको नान का कोई कॉर्नर कच्चा लगता है तो आप एक चिमटे से पकड़कर डायरेक्ट फ्लेम पर भी इसे सेक सकते हैं। हमारी नान तो बनकर तैयार हो गई है। मैंने इस पर वाइट बटर अप्लाई किया है। आप चाहें तो देसी घी, वाइट बटर या येलो बटर जो भी आपको पसंद हो वो आप लगाइए। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि नान कितनी चीज़ी बनी है। ये देखिए, देख कर ही मज़ा आ रहा है। ऐसा लग ही नहीं रहा कि हमने इसे घर पर बनाया है। मैंने इन्हें Pindi Chana के साथ सर्व किया हुआ है। इसकी रेसिपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।